SIYACHIN में चमत्कार हुआ और हनुमान थप्पा को जिंदा वहाँ बर्फ से निकाला गया। जी हाँ, कल उन्हें दिल्ली लाया गया और उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। तो वही आपको बता दें कि अब हनुमान थप्पा की हालत गंभीर है, लेकिन स्थिर बनी हुई है। जानकारी के मुताबिक वो फिलहाल कोमा में है, उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया है। उनका लिवर और किडनी ठीक से काम नहीं कर रहा, साथ ही साथ उन्हें निमोनिया भी है। SIYACHIN ग्लेशियर में एक सप्ताह पहले बर्फ खिसकने से 30 फुट नीचे दबे रहने के बाद जीवित निकले गए लॉन्स नायक हनुमान थप्पा जीवन के लिए संघर्ष कर रहे हैं। आपको बता दें कि हनुमान थप्पा को मंगलवार को SIYACHIN ग्लेशियर से यहां army hospital research and referral लाया गया और अस्पताल के अनुसार वो कोमा में है और उनकी हालत अत्यंत गंभीर बनी हुई है। पीएम मोदी, रक्षा मंत्री मनोहर पारिकर और सेना प्रमुख जनरल दलबीर सिंह सुहाग ने अस्पताल जाकर बहादुर सैनिक से मुलाकात की और देश से उनके जल्द स्वास्थ्य लाभ के लिए प्रार्थना करने को भी कहा। कल डेढ़ सौ से ज्यादा सैनिकों और दो खोजी शवों को डॉट तथा मीशा के दल ने कोपाड़ को 20,500 फुट की ऊंचाई पर SIYACHIN ग्लेशियर में बर्फ के नीचे से निकाला। उन्हें वायु सेना के एक विमान द्वारा यहां लाया गया, जिसके साथ वायुसेना के एक गहन चिकित्सा विशेषज्ञ और SIYACHIN आधार शिविर के एक चिकित्सक भी उनके साथ मौजूद थे। पहले अधिकारियों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया था। अस्पताल की ओर से जारी मेडिकल बुलेटिन के अनुसार सौभाग्य से लॉन्स नायक के शरीर पर सर्दी की वजह से कोई चोट या हड्डियों का कोई चोट नहीं पहुंची है। ये एक अच्छी बात बताई जा रही है। लेकिन वही अभी आपको ये भी बता दें कि हनुमान थप्पा की हालत अभी नाजुक बनी हुई है, वो कोमा में है डॉक्टरों के मुताबिक। तो वही पूरा देश अब हनुमान थप्पा के लिए दुआ कर रहा है कि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए। आपको ये भी बता दें कि हनुमान थप्पा फिलहाल आर्मी हॉस्पिटल में भर्ती है और वो अभी वेंटिलेटर पर है। जी हाँ, छह दिनों तक बर्फ के नीचे दबे रहे हनुमान थप्पा, जहां एक तरफ दस जवानों को श्रद्धांजलि दे दी गई थी, तो वही अब छह दिनों तक बर्फ के नीचे दबे रहे हनुमान थप्पा। अब SIYACHIN में कोई एक बड़ा चमत्कार हुआ और इन्हें बचा लिया जा सका। जी हाँ, आपको बता लिए बता दें कि अब हनुमान थप्पा को आर्मी हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है और उनका इलाज चल रहा है। वो फिलहाल वेंटिलेटर पर है और उनकी स्थिति भी अभी नाजुक बनी हुई है। तो वही पीएम मोदी, मनोहर पारिकर डिफेंस मंत्री वहां पहुंचे हॉस्पिटल में उनसे मिलने और देशवासियों से अर्ज अर्जी की है कि देशवासियों सब इस जवान के लिए स्वस्थ होने की दुआ करो।